गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, how are you. हम समझते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं किसके बारे में, Bleaching Powder के। किसके बारे में? Bleaching Powder के बारे में डिस्कस करेंगे। Bleaching Powder सबसे पहले कैसा नाम है? ट्रेड नेम है। किसका नेम है ट्रेड नेम? जिसका केमिकल नेम होता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड या calcium oxychloride. Bleaching powder trade name है, यानी कि मार्केट में इसको क्या कहा जाता है, व्यापार के लिए इसको कहा जाता है Bleaching Powder. और उसका केमिकल नेम क्या है? कैल्शियम हाइपोक्लोराइड और क्या है? Calcium oxychloride. केमिकल फार्मूला क्या है, इसी तरह पढ़ते हैं। पहले यहाँ पर ट्रेड नेम लिखा जाता है, उसके बाद उसका केमिकल नेम पढ़ा जाता है, फिर उसका पढ़ा जाता है chemical formula. Chemical formula C A O C L two क्या है? C A O C L two, यानी कि ये क्या है? C A O C L two है। It is also known as chloride of lime, इसको लाइम का क्लोराइड भी कहा जाता है। It is also known as chloride of lime, इसको क्लोराइड का लाइम भी कहा जाता है। अब इसका प्रिपरेशंस पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? प्रिपरेशन। सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ते हैं? पहले ट्रेड नेम पढ़ते हैं, उसके बाद केमिकल नेम जानते हैं, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, Calcium Oxychloride, फिर केमिकल फार्मूला जानते हैं C A O C L two, फिर पढ़ते हैं it is also known as chloride of lime, इसे लाइम का क्लोराइड भी कहते हैं। अब प्रिपरेशंस, इसको बनाते कैसे हैं, इसका जो बनाने का मेथड है, bleaching powder can be prepared by the passing the C L two gas on the dry slaked lime. देखो लाइम वाटर का जो फार्मूला होता है सी ए क्या, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, इसको बोलते हैं हम लाइम वाटर। क्या बोलते हैं? Lime water. अब इसी के अंदर हम सी एल टू गैस को पास करते हैं। कौन सी गैस को पास करते हैं? सी एल टू गैस को पास करते हैं, तो हमारा क्या बनता है? C A O C L two. क्या बनता है? C A O C L two और प्लस एच टू ओ, पानी तो बन जाएगा अपने आप। और इसी को हम बोलते हैं Bleaching Powder. क्या बोलते हैं? Bleaching Powder. क्या बोलते हैं? Bleaching powder. अब ये हमारा जो है बन गया मेथड है प्रिपरेशन का। हम बोलते हैं कि कैल्शियम यानी कि लाइम वाटर में जब हम क्लोरीन गैस को पास करते हैं, when chlorine gas pass in the lime water, जो bleaching powder calcium hypochlorite is prepared. ये हो गया प्रिपरेशन मेथड। उसके बाद इसके एक दो रिएक्शंस हैं। पहला रिएक्शन है reaction bleaching powder, reaction of bleaching powder. तो इसका हम पहला रिएक्शंस पढ़ेंगे, रिएक्शंस ऑफ Bleaching Powder.
देखिए रिएक्शंस ऑफ Bleaching Powder में जो पहला रिएक्शन है कि अगर Bleaching Powder को एयर में यानी हवा में इसको क्या कर दें, हम खुला छोड़ दें, क्या कर दें, हम खुला छोड़ दें एयर में, तो Bleaching Powder का क्या होगा। आपको बताएं, जब Bleaching Powder को हम एयर में खुला छोड़ देंगे तो एयर में जो प्रेजेंट कार्बन डाइऑक्साइड है इससे Bleaching Powder क्या कर लेगा, रिएक्शन कर लेगा। किससे, एयर में जो प्रेजेंट जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड है उसे आपका Bleaching Powder क्या कर लेगा, रिएक्शन कर लेगा। बनाएगा क्या, कैल्शियम कार्बोनेट। क्या बनाएगा, कैल्शियम कार्बोनेट। और क्या निकलेगा, क्लोरीन गैस इवॉल्व कर देगा। क्या, सी एल टू गैस। <clears throat> आपको बताएं कि कैल्शियम कार्बोनेट यही होता है आपका संगमरमर का सूत्र होता है। क्या होता है, संगमरमर का सूत्र होता है। यानी कि आपका जो व्हाइट कलर का पाउडर है C A O C L two, ये अब ये हो गया पत्थर की तरह हो गया, अब ये जो है सॉलिड बन गया। एक क्या किया हमने, कुछ नहीं किया, हमने केवल एयर के प्रेजेंस में इसको रख दिया और एयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसके साथ ही तेज़ी से रिएक्शन कर लेता है, क्लोरीन गैस यहाँ से निकल जाती है, सी ए सी ओ थ्री हो जाता है, बन जाता है। दूसरा रिएक्शन इसका अगर हम किसके साथ रिएक्शन करा दें, अगर हम सी ए ओ सी एल टू का रिएक्शन सल्फ्यूरिक एसिड के साथ करा दें, किसके साथ, दूसरा रिएक्शन जैसे है अगर हम सी ए ओ सी एल टू का रिएक्शन डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ H two S O four के साथ करा दें, dilute H two S O four के साथ करा देते हैं तो बन जाता है यहाँ पर C A S O four calcium sulphate plus H two O plus C L two बन जाता है, कैल्शियम सल्फेट बन जाता है प्लस वाटर बन जाता है और क्लोरीन गैस निकल जाती है। क्या, जब हम Calcium Oxychloride का रिएक्शन डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ करा दे, किसके साथ करा दे, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ करा दे, तो कैल्शियम सल्फेट बनता है, वाटर बनता है और क्लोरीन गैस बनता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब हम किसी चीज़ का रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनता है, इसको आपको लर्न करने की ज़रूरत नहीं, आप दो तीन बार प्रैक्टिस कर लीजिए, लिख लीजिए, आपको याद हो जाएगा कि Calcium Oxychloride और इसका रिएक्शन हम dilute H two S O four के साथ कर दें तो क्या बनेगा। तो इसको एक बार आप रिएक्शन ध्यान से देखिए, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो घंटी के बटन को दबा दो। इसके आगे हम बताएंगे आपको स्ट्रक्चर्स क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर्स कैसे बनता है, क्या इसका स्ट्रक्चर्स कैसे होता है। तो हम दिखा रहे हैं आपको स्ट्रक्चर। आप लोग फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दो फटाफट से। सी ओ यहाँ पर लोन पेयर है, यहाँ पर क्लोरीन लगेगा, यहाँ पर क्लोरीन लगेगा। ये बन गया इसका स्ट्रक्चर। क्या बन गया? स्ट्रक्चर Calcium Oxychloride का। इसको हम क्या बोलते हैं? Bleaching Powder. क्या बोलते हैं? Bleaching powder. अब हम पढ़ेंगे इसका यूज। क्या पढ़ेंगे? इसका यूज। इस वीडियो में हम इसको एंड करते हैं, जो भी है इसको ख़त्म कर देते हैं Bleaching Powder को। नेक्स्ट वीडियो में हम दूसरा कुछ पढ़ेंगे, दूसरा कंपाउंड पढ़ेंगे, दूसरा salt पढ़ेंगे। Bleaching Powder का यूज, यूज क्या होता है Bleaching Powder का। यहाँ पर देखिए जो इसके यूज की हम बात करते हैं, किसके यूज की? Bleaching Powder के यूज की बात करते हैं। जो पहला यूज होता है, it is use for oxidising agent. ये एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में हम इसका यूज करते हैं in chemical industry. Chemical industry में इसका यूज क्या होता है? As a oxidising agent use किया जाता है। And to make drinking water free from germs, यानी कि जो पीने वाला पानी है उसको जो है जर्म फ्री यानी कीटाणुओं को मारने के लिए भी किया जाता है, Bleaching Powder का यूज किया जाता है। यानी कि इसके दो यूज ये हो गए, it is use in the oxidising agent in chemical industry, और उसके बाद क्या हो गए, इट इज ड्रिंकिंग वाटर को जर्म फ्री करने के लिए यूज किया जाता है। और उसके बाद क्या होता है, for bleaching cotton and linen. क्या कॉटन और लीनन के कपड़े को टेक्सटाइल इंडस्ट्री यानी कपड़ा उद्योग में इसका क्या किया जाता है, यूज किया जाता है कलर को उड़ाने के लिए। कॉटन और लीनन के ऊपर जो कलर है उसको उड़ाने के लिए किया जाता है। ब्लीच करना मतलब होता है किसी का कलर उड़ा दिया जाए। ब्लीच वाला जो है आप लोगों ने कपड़ा देखा होगा, जीन्स जगह जगह से कलर उड़ा दिया जाता है, तो वही होता है ब्लीचिंग। उसके बाद <coughs> फॉर जो है bleaching wood pulp in paper industry. जो पेपर उद्योग होता है, पेपर इंडस्ट्री में वुड पल्प, वुड पल्प जो होता है एक कच्चा पदार्थ होता है जिसको जो लकड़ी से बनाया जाता है, जिससे क्या होता है पेपर फैक्ट्री में पेपर बनाया जाता है। यानी कि आपको सीधे सीधे बता दें कि पेपर फैक्ट्री में जो पेपर बनाया जाता है उसका जो रॉ मटेरियल होता है वुड पल्प होता है, इसका भी कलर उड़ाने के लिए Bleaching Powder का यूज किया जाता है। इससे जो है Bleaching Powder से इसका जो है कलर उड़ाया जाता है। और लॉन्ड्री में जो हम लोग कपड़ा धुलवाते हैं, यहाँ पर कपड़े में भी आपको जो है कलर उड़ाने के लिए यूज किया जाता है। तो इसके जो है डिफरेंट डिफरेंट प्लेस पे डिफरेंट डिफरेंट यूज है। तो हम समझते हैं कि आपका पूरा का पूरा जो है Bleaching Powder इस वीडियो में था, तो आप समझ गए होंगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, वीडियो को शेयर करें दोस्तों में। चैनल पर नहीं आए हो तो डियर स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लो, फटाफट से 1000 सब्सक्राइबर पूरे करो ताकि हम आपको लाइव क्लास ले सकें और आपकी लाइव प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।